जादुई तरबूज का घर। एक गांव में काजल नाम की एक लड़की रहती थी। वो बहुत गरीब थी। उसका बड़ा भाई एक पैर से अपाहिज था। वो फलों को बेचकर अपना गुजारा करती थी और अपने भाई के इलाज का पैसा भी इकट्ठा करती थी। एक दिन काजल अपने फल की टोकरी लेकर बाजार की तरफ जा रही थी कि तभी एक मोहन नाम का लड़का उसको रोकता है और बोलता है,
सुनो लड़की, मुझे तुम्हारी टोकरी के सारे फल चाहिए।
सारे फलों की कीमत पाँच हजार रुपए है। तुम्हें अगर सारे फल चाहिए तो मुझे पाँच हजार रुपए दो और सारे फल ले लो।
अरे ओ पागल, मैं कौन सा ये फल तुझसे खरीदने आया हूँ? मैं तो तुझसे ये फलों की टोकरी छीन लूंगा।
इतना कहकर मोहन काजल से उसके फलों की टोकरी छीन लेता है।
अरे तुम ये क्या कर रही हो? मैं गरीब लड़की हूँ। तुम अगर मुझसे ये टोकरी छीन लोगे तो मैं पैसे कहाँ से लाऊंगी? प्लीज मेरे फल की टोकरी मुझे वापस कर दो।
लेकिन मोहन एक बहुत बेकार लड़का था। उसे काजल पर बिल्कुल दया नहीं आती। वो टोकरी लेकर भाग जाता है। इस बात से दुखी होकर काजल रोने लगती है और अगले दिन से वो रोहन के डर से रास्ता बदलकर बाजार जाती है। ऐसे ही एक दिन काजल बाजार में फल बेच रही होती है। तभी उसके पास कुछ औरतें आती हैं और वो काजल से कहती हैं, सुनो लड़की, हमें जूस बनाने के लिए फल चाहिए, लेकिन पहले हम तुम्हारे फल टेस्ट करके देखेंगे, फिर लेंगे। इतना कहकर सभी औरतें एक एक फल उठाकर खाने लगती हैं। वो ऐसे ही सारे फल खा जाती हैं और कहती हैं, अरे तुम्हारा कोई फल अच्छा नहीं है, मीठे तो बिल्कुल नहीं है, हमें तुम्हारे फल पसंद नहीं आए, हम जा रहे हैं।
अरे ये तो गलत बात है, तुम मेरे सारे फल खा गई और बिना पैसे दिए जा रही हो।
देख लड़की, हमने तुमसे पहले ही कहा था कि अगर हमें फल पसंद नहीं आए तो हम नहीं लेंगे।
देखो ये गलत बात है, तुम सब मुझे बेवकूफ बनाकर मेरे सारे फल खा गई। चलो मुझे पैसे दो।
अरे ये लड़की तो हमारे पीछे ही पड़ गई। सुन लड़की, तू यहाँ से चली जा, तुझे कोई पैसा नहीं मिलने वाला। इतना कहकर वो औरत काजल को जमीन पर गिरा देती है। काजल जोर जोर से रोने लगती है। उसको रोते हुए देख सभी औरतें उसका मजाक उड़ाने लगती है। तभी वहाँ पर एक खूबसूरत परी आ जाती है। तुम सभी बहुत बदतमीज और धोखेबाज हो, मैं तुम्हें अभी सबक सिखाती हूँ। इतना कहकर परी अपनी जादुई छड़ी हवा में घुमाती है। उसके ऐसा करते ही सभी औरतों के पर्स से पैसे अपने आप उड़कर काजल के पास आ जाते हैं। भाग जाओ यहाँ से, वरना मैं तुम सबकी जुबान को काट दूंगी। इतना सुनकर सभी औरतें वहाँ से भाग जाती हैं। उसके बाद परी काजल को अपने जादू से एक तरबूज का घर देती है। अब तुम्हें कोई परेशान नहीं करेगा, अब तुम आराम से इस तरबूज के घर में रह सकती हो। इतना कहकर परी वहाँ से गायब हो जाती है। जादुई तरबूज के घर को देखकर काजल बहुत खुश होती है और अपने बड़े भाई को लेकर वहाँ पहुँचती है। पर जैसे ही उसका भाई जादुई तरबूज के घर में जाता है, उसका पैर ठीक हो जाता है और अब वो चल फिर सकता है। उस जादुई तरबूज के घर में बहुत सारे सोने के सिक्के, हीरे, जेवरात रखे हुए थे।
ये देख दोनों भाई बहन बहुत खुश होते हैं और खुशी के मारे नाचने लगते हैं। फिर एक दिन मोहन काजल के उस तरबूज वाले घर को देख लेता है। वहाँ इतने सारे हीरे जवाहरात देखकर मोहन को लालच आ जाता है और वो उसे चुराने के लिए उस तरबूज घर में चला जाता है कि तभी उसके सर पर ढेर सारे तरबूज गिरने लगते हैं।
अरे मैं तो मर गया, मेरा सर फूट गया, कोई मुझे बचाओ।
तभी उस घर से आवाज आती है, अगर अपनी जान बचाना चाहता है तो यहाँ से चला जा, वरना मैं तुझे तरबूज की तरह काट कर खा जाऊंगा। हा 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 हा।
नहीं नहीं, मुझे कुछ मत करना, मैं यहाँ से चला जाऊंगा।
इतना कहकर मोहन वहाँ से भाग जाता है और दूसरी तरफ काजल और उसका भाई उस तरबूज के घर में हंसी खुशी रहने लगते हैं। दोस्तों, हमें इस कहानी से ये सीख मिलती है कि हमें बेवजह किसी गरीब को सताना नहीं चाहिए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी ये कहानी हमें कमेंट करके जरूर बताएं और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। और हाँ दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे nice tv चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए हुए लाल बटन को दबाकर अभी सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं आपसे फिर किसी ऐसी नई मजेदार कहानी के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। धन्यवाद।